Hi friends, welcome back to my channel. तो आज हम पढ़ेंगे निबंध उपन्यास सम्राट मुंशी प्रेमचंद जी पर। रूपरेखा, प्रस्तावना, जीवन परिचय, साहित्यिक विशेषताएं, राष्ट्रीय चेतना की अभिव्यक्ति, उपसंहार। प्रस्तावना। अभी तक हिंदी साहित्य ने अनेकों उपन्यासकारों को जन्म दिया है, जिन्होंने हिंदी उपन्यासों को अपने अपने समय में नूतन दिशाएं प्रदान की हैं। उन सब में प्रेमचंद को सर्वाधिक लोकप्रिय उपन्यासकार कहा जाता है। मुंशी प्रेमचंद ने अपने उपन्यासों से हिंदी पाठकों को जितना प्रभावित व आकर्षित किया, उतना अन्य किसी लेखक ने नहीं किया, इसलिए उन्हें उपन्यास सम्राट की उपाधि दी गई है। जीवन परिचय। हमारे प्रिय लेखक उपन्यास सम्राट प्रेमचंद का जन्म सन 1880 में काशी के निकट लमही नामक गांव में एक साधारण परिवार में हुआ। इनके बचपन का नाम धनपत राय था। पिता बाबू अजायब राय डाक खाने में मुंशी का कार्य करते थे। प्रारंभ में ये गांव में एक मौलवी से उर्दू सीखा करते थे। माँ की असमय मृत्यु ने इनका बचपन का प्यार छीन लिया। इनकी सौतेली माँ का इनके साथ बड़ा दुर्व्यवहार रहता था। इन्होंने कठिन परिस्थितियों में भी अपनी पढ़ाई जारी रखी। बीए पास कर ये पहले अध्यापक, फिर धीरे धीरे डिप्टी इंस्पेक्टर के पद तक पहुंच गए। सन 1920 में महात्मा गांधी के असहयोग आंदोलन के लिए आह्वान पर इन्होंने भी सरकारी नौकरी से त्यागपत्र दे दिया और स्वतंत्र रूप से साहित्य साधना में लेखन कार्य में जुट गए। मुंशी प्रेमचंद का गृहस्थ जीवन भी अत्यंत संघर्षपूर्ण रहा। पहले सौतेली माँ के कहने पर बेमेल विवाह हो गया, जिससे इनकी कभी नहीं बनती थी। बाद में इन्होंने समाज में उदाहरण प्रस्तुत करने के लिए एक बाल विधवा शिवरानी देवी से विवाह कर लिया। शिवरानी देवी ने उन्हें क्षेत्र में सतत सहयोग प्रदान किया। सरकारी नौकरी छोड़ने के बाद इन्होंने माधुरी, हंस, जागरण आदि पत्रिकाओं का कुशल संपादन किया, लेकिन जीवन में संघर्ष निरंतर बना रहता था। वह जीवन भर आर्थिक कठिनाइयों से जूझते रहे। निरंतर साहित्य साधना करते हुए हिंदी साहित्य को अनेक उपन्यासों व सैकड़ों कहानियों से सुसज्जित कर ये महापुरुष 18 अक्टूबर 1936 ईस्वी में केवल छप्पन वर्ष की आयु में इस धराधाम को छोड़कर पंच तत्व में विलीन हो गए।
साहित्यिक विशेषताएँ। प्रेमचंद से पूर्व हिंदी में कथा साहित्य का काफ़ी विकास हो चुका था, परंतु उनमें अधिकतर जासूसी, तिलिस्मी, अव्यवहारिक कल्पना की प्रधानता थी। प्रेमचंद ने अपने युग में कथा साहित्य को एक नूतन दिशा प्रदान कर युग परिवर्तन का काम किया। उनके साहित्य की प्रमुख विशेषता यह है कि उन्होंने अपने साहित्य को व्यवहारिक जीवन से पूर्णतः जोड़ दिया। उन्होंने तत्कालीन परिस्थितियों के आधार पर समस्या प्रधान व चरित्र प्रधान कथा साहित्य का सर्जन किया। उन्होंने तत्कालीन नारी समस्या, वैश्य समस्या, अनमेल विवाह समस्या, किसानों की समस्या, मजदूरों की समस्या, दहेज समस्या, सामाजिक कुरीतियों की समस्या का मूल्यांकन कर समाज के सामने प्रस्तुत किया। उन्होंने तत्कालीन ग्रामीण जीवन के यथार्थ चित्र खींचे। जमींदारों, सूदखोर महाजनों, सरकारी तंत्रों का यथार्थ चित्रण कर समाज के दलित वर्ग का पथ प्रदर्शन किया। वे समस्याओं को यथार्थ रूप से प्रस्तुत कर उनका आदर्शवादी ढंग से समाधान खोजते थे। इसलिए उन्हें यथार्थवाद विचारधारा का उपन्यासकार माना जाता है। यथार्थ को चित्रित कर देना उनकी प्रमुख विशेषता थी। उनके कथा साहित्य का प्रत्येक पात्र अपने युग का सही प्रतिनिधित्व करता पाया गया है। उन्होंने समाज का ऐसा चित्र खींचा कि मानो वे किसी दृश्य का आँखों देखा हाल प्रस्तुत कर रहे हों, मानो वे घटनाएँ उनके सामने सही रूप से घटित हो रही हों। उनके कोई पात्र काल्पनिक नहीं लगते हैं। एक सफल साहित्यकार की यह प्रमुख विशेषता होती है। राष्ट्रीय चेतना की अभिव्यक्ति। प्रेमचंद के साहित्य में राष्ट्र चेतना व जन जागरण के स्वर भरे हुए थे। प्रेमचंद के काल में भारतीय समाज में अनेकों विषमताएँ व्याप्त थीं। साथ ही उन विषमताओं के विरुद्ध भी समाज में आवाज़ उठ रही थी। किसान जमींदारों के चंगुल से छूटने के लिए छटपटा रहे थे। नारी अपने ऊपर लगे सामाजिक बंधन तोड़कर ऊपर उठने की चेष्टा कर रही थी। सामाजिक कुरीतियाँ मुँह खोले भारतीय समाज को ग्रस रही थीं, जिनका समाज में खुला भंडाफोड़ हो रहा था। चारों ओर शोषण, अन्याय, अत्याचार, व्यभिचार, पाखंड, विषमता, लूट खसोट मची हुई थी। ब्रिटिश शासकों का दमन चक्र अपनी पराकाष्ठा पर था। इस विषम परिस्थितियों में प्रेमचंद की कला का विकास हो रहा था। प्रेमचंद शोषित, दीनहीन, दलित, दुर्बल जनों के पक्षधर बनकर जन जागरण का कार्य करने लगे। उन्होंने सोई हुई दबी हुई जनता को जागृत किया। अपने उपन्यासों, कहानियों व पत्रिकाओं के द्वारा जनता में एक नई जान डाली।
उपसंहार। उपन्यास सम्राट प्रेमचंद हिंदी के सर्वाधिक लोकप्रिय कथाकार हैं। उनके साहित्य का अनुवाद विश्व की लगभग सभी विकसित भाषाओं में हो चुका है। जहाँ भी उनके उपन्यास पढ़े गए, वहीं उनकी प्रशंसा होने लगती। आज प्रेमचंद हमारे बीच नहीं हैं, परंतु उनके साहित्य में उनकी वाणी हमें उद्घोषित कर रही है। उनकी वाणी हमें देशभक्ति, समाज सुधार, जनसेवा का संदेश दे रही है। हमें उनकी वाणी से जीवन के हर क्षेत्र में प्रेरणा ग्रहण करनी चाहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो so please like, share and if you are new on my channel so please subscribe. Thanks for watching. Bye bye.